झुंझुनू ऐसी सीट है, आप समझ गए। <laughs> एक झुंझुनू ऐसी सीट है, शेखावाटी बेल्ट की एक सीट जहां पर गुजरात में दिया गया पुरुषोत्तम रूपाला के बयान का असर झुंझुनू के राजपूत वोटर्स पर अच्छा खासा दिखाई दिया। शुभकरण चौधरी वर्सेस विजेंद्र ओला, यहां की फाइट जो है वो बड़ी दिलचस्प है। शेखावाटी बेल्ट के बारे में ये कहा जाता है कि बीजेपी यहाँ पे उतनी ताकत नहीं रखती है जितनी मारवाड़ की बेल्ट में हमें दिखाई देती है। शेखावाटी बेल्ट में थोड़ी सी बीजेपी कमजोर दिखाई देती है। तो क्या शुभकरण चौधरी विजेंद्र ओला की इस लड़ाई में पुरुषोत्तम रूपाला का एक बयान एंटी बीजेपी सेंटिमेंट क्रिएट कर गया है? रशीद जी।
जी देखिए मीनाक्षी, एक तो जो सेंटिमेंट की बात हुई तो वहाँ राजस्थान में हम जाते हैं तो वहाँ थोड़ा जो लोग आ, मतलब ज़मीन से जुड़े नज़र आते हैं और वहाँ पर लोगों को एक आत्मसम्मान की भी बड़ी बात होती है और उस संदर्भ में जो आप कह रही हैं बयान, उससे वो लोगों का आत्मसम्मान को ठेस पहुंची है। वोट कितने आएंगे, क्या आएंगे, तो चार तारीख को पता चलेगा। लेकिन मीनाक्षी, एक चीज़ का हमें ध्यान रखना चाहिए, जो पूरे देश में एक वातावरण बना, आ, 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 हमारे मित्र मित्तल साहब कह रहे थे कि माहौल का असर नहीं होता, वो भी ठीक है, लेकिन देश के पूरे चुनाव में कि चुनाव में कुछ गड़बड़ है, चुनाव बिल्कुल एक तरफा नहीं है, चुनाव बिल्कुल मोदी जी के पक्ष में नहीं जा रहा, ये कहाँ से शुरू हुआ मीनाक्षी? ये राजस्थान से शुरू हुआ। और इसी संदर्भ में राजस्थान के बड़ा महत्व है और ये तमाम सीटों का जिनकी हम चर्चा कर रहे हैं कि क्या वहां के ऊपर पाँच छः सात आठ सीटों में बदलाव होने वाला है। अगर ये पाँच छः सात सीटों का मतलब होगा पाँच सौ परसेंट मतलब चेंज, छः सौ परसेंट चेंज, सात सौ परसेंट चेंज, तो ये बड़ा महत्वपूर्ण होगा। और क्यों? क्योंकि ये तो बिल्कुल हिंदी हार्टलैंड की नरेंद्र मोदी जी की दो बार चौदह और उन्नीस में पूरा का पूरा मतलब उनके फेवर में गया। और अगर वहां के ऊपर जाति समीकरण के आधार पर उलटफेर होती तो ये देखिए, ये आप पांच को मत गिनिए, ये बहुत ज़्यादा व्यापक इसका मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तमाम राज्यों में असर पड़ेगा, क्योंकि राजस्थान की जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है वो बहुत सारे राज्यों से आसपास जुड़ते हैं।
नहीं सर, झुंझुनू मतलब आप मुझे बता दीजिए इधर जा रही है या उधर जा रही है?
एक सेकंड, मैं मैं इसमें कुछ बता दूं।
<laughs>
नहीं, इधर जाने उधर जाने की बात तो देखिए, ये अब जो कांग्रेस का अनुमान है, वहां मेरे अभी उनसे बात हुई थी, जो कांग्रेस के अध्यक्ष है गोविंद सिंह डोटासरा, वो ये कह रहे थे कि आठ सीटें आएंगी और शेखावटी में तमाम उनका प्रदर्शन बहुत अच्छा होगा। नहीं तो वो यहाँ तक कह रहे थे कि मैं तो अपने पद से त्यागपत्र दे दूंगा अगर वहां के ऊपर कांग्रेस का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा। तो इतना देखिए उनको आत्मविश्वास है।
अब, अब सर आप कांग्रेस कांग्रेस तो इस प्रदर्शन को लेकर दावे करेगी।
देखिए
सुधांशु जी एक और सीट की, क्योंकि बहुत सारी।
मैं मैं झुंझ एक झुंझुनू के बारे में एक बतला दूं आपको।
अच्छा ठीक है, ठीक है,
देखिए, ये सीट रही है शीशराम ओला जी की,
जी जी,
हम्म,
और राजस्थान की राजनीति में जाटों में अगर इस सारी बेल्ट में सबसे कद्दावर कोई नेता थे तो शीशराम ओला जी थे, और अपने जीवन काल में वो कभी हारे नहीं, कभी नहीं हारे।
बिल्कुल।
और उनके परिवार के
और उनको पद्म भूषण भी मिला था। सबसे ज्यादा यहाँ से फौज में लोग बहुत भर्ती होते हैं।
नहीं, नहीं, तो मैंने कहा ये ये सीट, लेकिन शीशराम जी के बाद जो एक तरफा चुनाव जाता था हमेशा शीशराम ओला जी के लिए, वो चौदह में भी और उन्नीस में भी वो नहीं गया, क्योंकि उनका एक व्यक्तित्व अलग था। वहां पे उनके परिवार के लोग लड़े उसमें, लेकिन कभी सफल नहीं हुए।
ये जो कल्पनाएं करी जा रही है ना, ये उसी लीगेसी को जिसको लेके है तो कि नहीं नहीं भाई ये यहाँ तो जाट बेल्ट जो है चलेगी, जाट खिलाफ है। जाट तो पहले भी नहीं दे रहा था राजस्थान में, लेकिन आपने देखा विश्वेंद्र जो है भरतपुर में जाटों के सबसे बड़े हैं, विश्वेंद्र हारे, इनका परिवार हारा।
जी।
तो इसलिए ये सीट कुछ गणित में जा रही।
मदेरना साहब की वो दिव्या मदेरना भी हार गई विधानसभा।
मदेरणा साहब के तो खत्म ही हो गया, दिव्या खत्म हो गई, उनके लड़के तो आप जानते ही हैं, उसके बारे में क्या कहूँ मैं। तो इसलिए अब वो वो नहीं है, तो ये सीट इधर ही जा रही है, उधर नहीं जा रही।
एक।